Hello friends, मैं Vishnu RK exam cracker के इस यूट्यूब चैनल पर आप सभी का स्वागत करता हूं। फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में मैं आप सभी के लिए Haryana CET 2022 exam से रिलेटेड जनरल नॉलेज के कुछ और इम्पोर्टेंट क्वेश्चन लेकर आया हूं। ये हमारा इन क्वेश्चन से रिलेटेड सेट थ्री होगा। इससे पहले दो वीडियोज में मैं 125 इम्पोर्टेंट एमसीक्यू आपके साथ डिस्कस कर चुका हूं। अगर आपने अब तक वो वीडियोज नहीं देखी हैं तो वो वीडियोज भी आप देख लीजिए, क्योंकि जो मैं यहां पर क्वेश्चन लेकर आया हूं ये काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और एग्जाम में इनके पूछे जाने की बहुत अधिक संभावना है। इसलिए फ्रेंड्स सभी वीडियो पार्ट्स को ध्यान से देख लीजिए। तो फ्रेंड्स आइए ज़्यादा समय न लेते हुए अब आते हैं अपने क्वेश्चन पर। देखते हैं आज का पहला क्वेश्चन। पहला क्वेश्चन है आज का क्वेश्चन नंबर 126, एफिल टावर निम्नलिखित में से किस देश का राष्ट्रीय स्मारक है? एफिल टावर पूछा गया है किस देश का राष्ट्रीय स्मारक है। सही आंसर होगा ऑप्शन ए फ्रांस का। एफिल टावर फ्रांस में है और उसका नेशनल सिंबल है, राष्ट्रीय स्मारक है। याद रखेंगे ये क्वेश्चन कई बार पूछा गया एग्जाम में। नेक्स्ट क्वेश्चन, स्वतंत्रता की मूर्ति यानी स्टैच्यू ऑफ लिबर्टी बोलते हैं इंग्लिश में, यह किस देश का राष्ट्रीय स्मारक है? सही आंसर होगा ऑप्शन सी संयुक्त राज्य अमेरिका यानी यूएसए का। पीसा की झुकी मीनार निम्नलिखित में से किस देश का राष्ट्रीय स्मारक है? सही आंसर होगा हमारा ऑप्शन सी इटली का। पीसा की जो झुकी मीनारें हैं वो इटली में स्थित है। निम्नलिखित में से कौन राष्ट्रपिता के नाम से मशहूर है? राष्ट्रपिता जो टाइटल है, उपाधि है, उसके नाम से कौन मशहूर है, ऐसे कौन व्यक्ति है? सही आंसर होगा ऑप्शन बी महात्मा गांधी। निम्नलिखित में किसे फ्रंटियर गांधी के नाम से जाना जाता है? सही आंसर होगा हमारा यहाँ पर option A Khan Abdul Ghaffar Khan. Khan Abdul Ghaffar Khan को फ्रंटियर गांधी ये टाइटल मिला हुआ था, इस नाम से इसको हम इतिहास में जानते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, लौह पुरुष की उपाधि से किसे विभूषित किया गया? लौह पुरुष किनको बोला जाता है? सही आंसर होगा हमारा ऑप्शन सी सरदार वल्लभ भाई पटेल को। सरदार वल्लभ भाई पटेल को लौह पुरुष यानी आयरन मैन बोला जाता है। गुरुदेव के नाम से कौन मशहूर है? सही आंसर होगा हमारा यहाँ पर ऑप्शन सी रविंद्रनाथ टैगोर। जो रविंद्रनाथ टैगोर जी हैं उनको गुरुदेव के नाम से जो है बोला जाता है, उनका ये टाइटल है, उपनाम है। फ्रेंड्स जो हमारे फेमस इतिहासकार हुए हैं या फिर जो फेमस पर्सनैलिटी हैं उनके जो उपनाम है उनसे रिलेटेड एक क्वेश्चन एग्जाम में जरूर आता है, इसलिए इन क्वेश्चन को बिल्कुल ध्यान से याद कीजिए। Question number 133, lady with the lamp किसे कहा जाता है? जो लेडी विद the lamp का टाइटल है वो किन्हें दिया गया है? सही आंसर होगा option B Florence Nightingale. Florence Nightingale को बोला जाता है lady with the lamp.
नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, छात्र सेनाओं को सेना का नर्सरी किसने कहा? जो छात्रों की सेनाएं हैं उसको सेना का नर्सरी किसने कहा है? सही आंसर होगा हमारा यहाँ पर ऑप्शन सी, सुभाष चंद्र बोस। नेताजी उपनाम, जो नेताजी उपनाम है इससे कौन प्रसिद्ध हुए हैं? यहाँ पर हमारा सही आंसर होगा ऑप्शन बी, सुभाष चंद्र बोस जी को हम नेताजी बोलते हैं। लोकमान्य के नाम से कौन मशहूर हुए हैं? लोकमान्य जो उपनाम है ये किन का नाम है? सही आंसर होगा हमारा ऑप्शन सी, बाल गंगाधर तिलक। शहीद आजम से किन्हें जाना जाता है? जो शहीद आजम टाइटल दिया गया वो किन के नाम के साथ जोड़ा जाता है? सही आंसर होगा हमारा ऑप्शन ए, भगत सिंह। भगत सिंह को बोला जाता है शहीद आजम। देशबंधु की जो उपाधि है, टाइटल है, वो किसके साथ संबंध है? देशबंधु किन्हें बोला जाता है? सही आंसर होगा option B, C R Das, यानी चितरंजन दास को देशबंधु बोला जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, हॉकी का जादूगर यानी हॉकी के जो मैजिशियन है, जादूगर हैं, इनमें निम्नलिखित में से किसे कहा जाता है? किस पर्सन को बोला जाता है हॉकी का जादूगर? यहाँ पर हमारा सही आंसर होगा ऑप्शन सी, ध्यानचंद को। जो मेजर ध्यानचंद थे हरियाणा, सॉरी, जो भारत के काफ़ी बड़े प्लेयर हुए हैं, उनको जो है हॉकी का जादूगर बोला जाता था। महात्मा गांधी के समाधि स्थल को क्या कहा जाता है? जो महात्मा गांधी का जहाँ पर समाधि बनी हुई है उस स्थल को क्या नाम दिया गया है? एक स्पेशल नाम है, जो हमारे महापुरुष हुए हैं उनकी जो समाधियाँ हैं वहाँ पर हमने स्पेशल नाम दिए हैं उनके, जहाँ पर वो स्थित हैं। तो पूछा गया महात्मा गांधी की जो समाधि स्थल है उसको क्या कहा जाता है? सही आंसर होगा हमारा ऑप्शन बी, राजघाट। जो राजघाट है वो महात्मा गांधी जी की समाधि है। प्रथम ब्रिटिश गवर्नर जनरल निम्नलिखित में से कौन थे? जो पहले ब्रिटिश गवर्नर जनरल थे वो कौन थे? सही आंसर होगा ऑप्शन बी, वारेन हेस्टिंग्स जो है वो पहले ब्रिटिश गवर्नर थे। आज़ाद हिंद फौज का प्रथम सेनापति कौन था? आज़ाद हिंद फौज के जो प्रथम सेनापति थे वो थे मोहन सिंह। याद रखेंगे, जो सुभाष चंद्र बोस जी है उसके साथ कंफ्यूज नहीं होना है। जो सबसे पहले सेनापति थे वो मोहन सिंह जी थे। भारत रत्न से सम्मानित प्रथम महिला निम्नलिखित में से कौन थी? यहाँ पर हमारा सही आंसर होगा ऑप्शन सी, श्रीमती इंदिरा गांधी। जो पहली जो महिला प्रधानमंत्री थी भारत की, श्रीमती इंदिरा गांधी, उनको सबसे पहले भारत रत्न मिला था। वो पहली महिला थी इसको पाने वाली। काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आपके लिए। प्रथम भारतीय महिला आईपीएस का नाम क्या है? जो पहली महिला थी जो आईपीएस बनी उनका क्या नाम है? सही आंसर होगा ऑप्शन बी, किरण बेदी। किरण बेदी जी पहली महिला आईपी, आईपीएस है भारत की।
माउंट एवरेस्ट पर चढ़ने वाली प्रथम भारतीय महिला कौन थी? सही आंसर होगा हमारा ऑप्शन सी सुश्री बछेंद्री पाल, जो है सबसे पहले माउंट एवरेस्ट पर जो चढ़ने वाली पहली भारतीय महिला थी। तो फ्रेंड्स, जो ये फर्स्ट पर्सन्स हैं जिन्होंने जो भी रिकॉर्ड बनाया है या जो काम किया है उससे रिलेटेड भी एग्जाम में क्वेश्चन पूछे जाते हैं। गांधी जी ने सत्याग्रह का प्रयोग सबसे पहले कहाँ किया था? सही आंसर होगा हमारा ऑप्शन बी दक्षिणी अफ्रीका में। साउथ अफ्रीका में जब वो गए थे वहाँ पर सबसे पहले सत्याग्रह का प्रयोग किया था उन्होंने। पृथ्वी का मानचित्र बनाने वाला प्रथम व्यक्ति कौन था? जिसने जो पृथ्वी है, अर्थ है, उसका मैप बनाया सबसे पहले, कौन था वो व्यक्ति? सही आंसर होगा ऑप्शन सी अनेक जी मेंढर। अनेक जी मेंढर जो है सबसे पहले व्यक्ति थे जिन्होंने पृथ्वी का मानचित्र तैयार किया था। समुद्री मार्ग से भारत की खोज करने वाला प्रथम यूरोपीय व्यक्ति कौन था? भारत की खोज करने वाले ये सबको पता होगा लगभग। सही आंसर होगा option B Vasco da Gama. Vasco da Gama ने भारत की खोज की थी। ब्रिटेन की प्रथम महिला प्रधानमंत्री निम्नलिखित में से कौन है? ब्रिटेन की जो पहली महिला प्रधानमंत्री बनी वो कौन है? सही आंसर होगा ऑप्शन सी मार्गरेट थैचर, जो है वो ब्रिटेन की पहली महिला प्रधानमंत्री बनी थी। तो फ्रेंड्स, ये जो मैं क्वेश्चन यहाँ पर आपके लिए लेकर आया हूँ काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। अगर आपको ये क्वेश्चन पसंद आ रहे हैं और आपको अगर ये क्वेश्चन काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन लग रहे हैं तो आप वीडियो को जो है ज़्यादा से ज़्यादा लाइक कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा अपने फ्रेंड्स के साथ भी शेयर कीजिए और ऐसे ही ज़्यादा से ज़्यादा वीडियोज़ के लिए आप चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए, क्योंकि यहाँ पर अभी आने वाले समय में काफ़ी इंपॉर्टेंट वीडियोज़ मैं आपके लिए लेकर आने वाला हूँ अलग-अलग टॉपिक से रिलेटेड। तो फ्रेंड्स, देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन. क्वेश्चन नंबर 150, महिला जो प्रथम अंतरिक्ष पर्यटक बनी, ऐसी कौन सी महिला जो सबसे पहले अंतरिक्ष पर्यटक बनी है, अंतरिक्ष में घूमने गई है? सही आंसर होगा हमारा ऑप्शन ए अनुषा जहांगीर। अनुषा जहांगीर जी हैं जो पहली महिला अंतरिक्ष पर्यटक बनी है। अंतरिक्ष की यात्रा करने वाली प्रथम महिला थी। यात्रा करने वाली पहली महिला कौन थी? सही आंसर होगा ऑप्शन सी वेलेंटीना तेरेस्कोवा। जो एज ए टूरिस्ट गई हैं वो याद रखेंगे अनुषा जहांगीर जी हैं, और जो सबसे पहले गई हैं स्पेस में वो है वेलेंटीना तेरेस्कोवा। उत्तरी ध्रुव पर पहुंचने वाला प्रथम व्यक्ति कौन है? सही आंसर होगा हमारा option B Robert Peary. Robert Peary जो है उत्तरी ध्रुव नॉर्थ पोल पर जाने वाले सबसे पहले व्यक्ति हैं। दक्षिणी ध्रुव पर पहुंचने वाले प्रथम व्यक्ति कौन है? सही आंसर होगा हमारा ऑप्शन बी एमंडसेन। एमंडसेन जो है वो साउथ पोल पर जाने वाले सबसे पहले व्यक्ति हैं। चंद्रमा की धरती पर कदम रखने वाला प्रथम व्यक्ति कौन है? सही आंसर होगा हमारा ऑप्शन बी नील आर्मस्ट्रॉन्ग जो है मून पर चंद्रमा पर जाने वाले पहले व्यक्ति हैं।
विश्व की प्रथम महिला प्रधानमंत्री कौन थी? पूरे वर्ल्ड में जो प्रधानमंत्री बनी किसी भी देश की वो कौन थी? सही आंसर होगा हमारा यहाँ पर ऑप्शन है श्रीमाओ भंडारनायके, और ये श्रीलंका की पहली महिला प्रधानमंत्री बनी थी। संयुक्त राष्ट्र संघ का प्रथम महासचिव यानी सेक्रेटरी जनरल कौन बने थे? सही आंसर होगा हमारा यहाँ पर ऑप्शन है ट्रिगवे ली। ये क्वेश्चन शायद पहले भी आ चुका है। संयुक्त राष्ट्र के प्रथम महासचिव ट्रिगवे ली। निम्नलिखित में से कागजी मुद्रा जो पेपर करेंसी है उसको जारी करने वाला पहला देश कौन सा है? सही आंसर होगा हमारा ऑप्शन बी चीन। जो चाइना है वो पेपर करेंसी को जारी करने वाला पहला देश है। भारत के प्रथम उपग्रह का, भारत का जो पहला सैटेलाइट है उसका क्या नाम था? सही आंसर होगा हमारा यहाँ पर ऑप्शन सी आर्यभट्ट। भारत का पहला सैटेलाइट आर्यभट्ट था। चंद्रमा पर मानव भेजने वाला प्रथम देश, सबसे पहला देश कौन सा है जिसने मानव यानी आदमी सबसे पहले चंद्रमा पर भेजे? सही आंसर होगा हमारा ऑप्शन ए संयुक्त राज्य अमेरिका यानी यूएसए। विश्व का सबसे ऊंचा पर्वत शिखर निम्नलिखित में से कौन है? जो सबसे ऊंचा पर्वत शिखर है, माउंटेन है विश्व की, वो कौन सी है? सही आंसर होगा हमारा ऑप्शन सी माउंट एवरेस्ट। ये लगभग सबको ही पता होगा। विश्व की सर्वाधिक गहरी झील कौन सी है? सबसे जो डीपेस्ट झील है, लेक है, कौन सी है? सही आंसर होगा हमारा ऑप्शन सी बैकाल लेक सबसे गहरी लेक है पूरे वर्ल्ड की। विश्व की सबसे बड़ी पोतवाहक नहर कौन सी है? सही आंसर होगा हमारा ऑप्शन ए कील नहर। विश्व का सबसे बड़ा महासागर कौन सा है? सही आंसर होगा हमारा यहाँ पर ऑप्शन सी प्रशांत महासागर। पैसिफिक ओशियन है जो प्रशांत महासागर है, विश्व का सबसे बड़ा महासागर है। सबसे लंबा जीवित वृक्ष कौन सा है? सबसे लंबा वृक्ष है ऑप्शन ए यूकेलिप्टस। यूकेलिप्टस का वृक्ष सबसे लंबा वृक्ष है, इसकी हाइट सबसे ज़्यादा होती है। विश्व में सर्वाधिक व्यक्तियों द्वारा बोली जाने वाली भाषा कौन सी है? सबसे ज़्यादा बोली जाने वाली भाषा, सही आंसर होगा ऑप्शन बी मंडारिन चीनी। चाइना की लैंग्वेज है मंडारिन, ये सबसे ज़्यादा वर्ल्ड में बोली जाने वाली भाषा है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। क्षेत्रफल की दृष्टि से भारत में सबसे छोटा राज्य, जो एरिया वाइज पूछा गया सबसे छोटा राज्य, सबसे जो स्मॉल स्टेट है इंडिया में कौन सा है? तो यहाँ पर हमारा सही आंसर होगा option D Sikkim. Area wise सबसे छोटा राज्य याद रखेंगे सिक्किम है। निम्नलिखित राज्यों में सर्वाधिक क्षेत्रफल किस राज्य का है? जो ऑप्शन दिए गए हैं इनमें सबसे ज़्यादा जो क्षेत्रफल है, एरिया है, किस राज्य का है? सही आंसर होगा ऑप्शन बी राजस्थान का। पूरे भारत में सबसे ज़्यादा क्षेत्रफल राजस्थान का है। नोबेल पुरस्कार कब आरंभ किए गए? नोबेल पुरस्कार वर्ल्ड का काफ़ी फेमस प्राइज है।
ये कब शुरू किए गए? ईयर पूछा गया है। सही आंसर होगा ऑप्शन बी वर्ष 1901 में। याद रखेंगे 1901 में नोबेल पुरस्कार जो है शुरू किए गए थे। नोबेल पुरस्कार कितने क्षेत्रों में कितने क्षेत्रों में दिए जाते हैं? सही आंसर होगा हमारा ऑप्शन डी छः। छः क्षेत्रों में नोबेल पुरस्कार दिए जाते हैं। नोबेल पुरस्कार से सम्मानित प्रथम भारतीय कौन थे? काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, कई बार पूछा गया एग्जाम में। नोबेल पुरस्कार सबसे पहले भारतीय को मिला था, वो कौन थे? तो यहाँ पर हमारा सही आंसर होगा ऑप्शन बी रविंद्रनाथ टैगोर। रविंद्रनाथ टैगोर जी को लगभग 1913 में नोबेल पुरस्कार मिला था। भारत का सर्वोच्च नागरिक कौन सा है? सॉरी, सर्वोच्च नागरिक सम्मान कौन सा है? भारत का जो टॉप जो सिटीजन अवार्ड है वो कौन सा है? सही आंसर होगा हमारा ऑप्शन है भारत रत्न। निम्नलिखित में कौन सा पुरस्कार केवल साहित्य से संबंधित है? साहित्य से, लिटरेचर से जो संबंधित है वो कौन सा पुरस्कार है इनमें? सही आंसर होगा ऑप्शन डी ज्ञानपीठ पुरस्कार। अर्जुन पुरस्कार किस क्षेत्र में उत्कृष्ट सेवा करने के लिए दिए जाते हैं? तो अर्जुन अवार्ड दिए जाते हैं स्पोर्ट्स में, खेलकूद में। दादा साहेब पुरस्कार फिल्म के किस क्षेत्र में उल्लेखनीय सेवा के लिए दिया जाता है? सही आंसर होगा हमारा ऑप्शन डी फिल्म उद्योग विकास के लिए सर्वश्रेष्ठ सेवा हेतु जो दादा साहब पुरस्कार दिए जाते हैं। किस भारतीय मूल के व्यक्ति को अर्थशास्त्र में नोबेल पुरस्कार प्राप्त हुआ है? ऐसे कौन से व्यक्ति हैं जो इंडियन ओरिजिन के हैं जिनको अर्थशास्त्र में जो है इकोनॉमिक्स में नोबेल पुरस्कार मिला हुआ है? सही आंसर होगा हमारा option A Amartya Sen. Next question देखते हैं। मदर टेरेसा को जो नोबेल पुरस्कार मिला वो उन्नीस सौ उनासी में, 1979 में मिला, किस क्षेत्र में मिला है? सही आंसर होगा हमारा ऑप्शन है शांति के क्षेत्र में। जो पीस के लिए नोबेल प्राइज है वो मदर टेरेसा को उन्नीस सौ उनासी में मिला है। राजीव गांधी सद्भावना पुरस्कार, जो ये राजीव गांधी सद्भावना अवार्ड है, पुरस्कार है, ये कौन प्रदान करता है? कौन सी फाउंडेशन है, कौन सा ऑर्गेनाइजेशन है? सही आंसर होगा हमारा option C Rajiv Gandhi foundation है जो वो राजीव गांधी सद्भावना पुरस्कार प्रदान करती है। पुलित्जर पुरस्कार, जो पुलित्जर अवार्ड है वो कौन सा देश प्रदान करता है? ये किस देश का अवार्ड है? सही आंसर होगा ऑप्शन है संयुक्त राज्य अमेरिका, यूएसए का अवार्ड है पुलित्जर पुरस्कार। द्रोणाचार्य पुरस्कार किस क्षेत्र में दिया जाता है? सही आंसर होगा हमारा यहाँ पर ऑप्शन जो है बी, खेल प्रशिक्षण। देखिए खेल प्रदर्शन यहाँ पर कंफ्यूज करने वाला ऑप्शन है, तो खेल प्रशिक्षण कोच को दिया जाता है द्रोणाचार्य पुरस्कार। शंकर पुरस्कार कौन प्रदान करता है?
शंकर पुरस्कार कौन प्रदान करता है? सही आंसर होगा ऑप्शन ए, के के बिरला फाउंडेशन। काफ़ी इंपॉर्टेंट फाउंडेशन है, कई तरह के पुरस्कार ये देती है, तो शंकर पुरस्कार भी, शंकर पुरस्कार जो है ये प्रदान करती है के के बिरला फाउंडेशन। प्रथम ज्ञानपीठ पुरस्कार किसे मिला? कई बार पूछा गया क्वेश्चन, काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है एग्जाम के लिए। सबसे पहला जो ज्ञानपीठ पुरस्कार है वो मिला जे शंकर कुरूप को, सॉरी जी शंकर कुरूप को सबसे पहला ज्ञानपीठ पुरस्कार मिला है। निम्नलिखित में कौन सा पुरस्कार एशिया के नोबेल पुरस्कारों के रूप में प्रसिद्ध है? एशिया का नोबेल पुरस्कार, एशिया का नोबेल प्राइज किस पुरस्कार को बोला जाता है? सही आंसर होगा option A, Ramon Magsaysay award. Ramon Magsaysay award है जो, उसको एशिया का नोबेल प्राइज बोला जाता है। ओलंपिक खेलों का आदर्श वाक्य मोटो क्या है? जो ओलंपिक खेल हैं जो हर चार साल बाद आते हैं, उनका मोटो क्या है, उनका एक आदर्श वाक्य होता है, वो क्या है? तो यहाँ पर हमारा सही आंसर होगा ऑप्शन सी, साइटियस अल्टियस फोरेयस। ओलंपिक खेलों के झंडे में कितने रंग के छल्ले होते हैं? जो रिंग्स होती हैं ओलंपिक में, जो खेल होते हैं उसका जो झंडा है, फ्लैग है, उसमें रिंग बनी होती है, तो वो कितने रंग के छल्ले हैं? सही आंसर होगा हमारा ऑप्शन सी, पाँच। पाँच वहाँ पर रिंग्स होती हैं और पांच कॉन्टिनेंट को दिखाती हैं। प्रथम एशियाई खेलों में कितने देशों ने भाग लिया? आज का लास्ट क्वेश्चन है फ्रेंड्स, क्वेश्चन 185, जो पहले एशियाई गेम्स हुए थे उनमें कितने देशों ने भाग लिया था? सही आंसर होगा ऑप्शन बी 11, यानी 11 एशियाई, जो 11 देश हैं उन्होंने पहले एशियाई खेलों में भाग लिया था। तो फ्रेंड्स यहाँ पर हमने आज के कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन कवर कर लिए। आशा करता हूँ ये क्वेश्चन आपको पसंद आए होंगे। अगर आपको हमारे क्वेश्चन जो यहाँ पर मैं आपके लिए लेकर आ रहा हूँ पसंद आ रहे हैं तो वीडियो को लाइक कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर कीजिए और ऐसी ज़्यादा से ज़्यादा वीडियोज़ के लिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए और बेल आइकन को भी प्रेस कर लीजिए। इससे आपको हमारी वीडियोज़ के नोटिफिकेशन मिलते रहेंगे और आप बिना किसी प्रॉब्लम के जो है वीडियोज़ को देखते रहेंगे। तो फ्रेंड्स इसी के साथ आज की वीडियो को समाप्त करते हैं और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में और अच्छे क्वेश्चंस के साथ। Thank you.